रिया और एक जादुई पक्षी एक प्यारे से गाँव में रहने वाली एक बच्ची नामक रिया थी। रिया बहुत ही सहज स्वभाव और सच्ची दिल से मेहनत करने वाली थी। एक दिन उसने अपने दोस्तों के साथ एक नदी के किनारे गुब्बारे उड़ाने का निर्णय किया। गुब्बारे उड़ाते समय एक छोटा सा पक्षी रिया के पास आया और बोला, मुझे तेरे साथ गुब्बारे उड़ाना है। क्या तू मुझे अपने साथ गुब्बारे उड़ाने देगी? रिया ने खुशी खुशी पक्षी को अपने साथ बैठा लिया। गुब्बारे की ऊंचाई पर पक्षी बोला, तू बहुत अच्छी है। मैं एक जादुई पक्षी हूँ और मैं तुझे तीन विशेष इच्छाएँ पूरी करने का वादा करता हूँ। रिया ने बिना किसी शक के हाँ कह दी। पक्षी ने रिया को एक सुंदर गहना, अच्छी सेहत और शिक्षा की वृद्धि की इच्छा का तोहफा दिया। रिया ने अच्छा सोचकर गुब्बारे को छोड़ दिया और वहीं से वापस गाँव लौटी। इस कहानी से बच्चों को यह सीखने को मिलता है कि मेहनत, सहानुभूति और आपसी साथी की महत्वपूर्णता को समझना हमें जीवन में सफलता की दिशा में मदद कर सकता है।